Trigonometry for 10th class chapter 8.2 question number 4. State whether the following statements are true or false. Justify your answer. नीचे दिए गए जो स्टेटमेंट्स हैं उसको चेक करना है कि ये सही है या गलत, और ये सही है तो क्यों, और अगर गलत है तो क्यों, हमें जस्टिफाई भी करना है। तो first statement, sine A plus B equal to sine A plus sine B, ये लाइन सही है या गलत। अब यहाँ पर ए और बी की वैल्यू हमें दी नहीं गई, तो यहाँ इसलिए हम ए और बी की वैल्यू को सोल्यूशन करते समय कोई भी वैल्यू लिख लेते हैं। Let us see, let A equal to हमने 60 लिख लिया और बी की वैल्यू हमने 30 लिख ली, राइट। अब ए की वैल्यू 60 और बी की वैल्यू 30 लिख ली, तो इसे पुट करते हैं एल एच एस में क्या होता है, क्योंकि अब यहाँ पर, यहाँ पर नोट करने वाली बात है, sine 60 root three by two और साइन 30 हाफ होता है, ये माइंड में रखेंगे आप क्योंकि ये सब में हेल्प करेगा। Now L H S equal to sine A plus B, A की वैल्यू बिठा दी गई 60 plus 30 that is sine 90, और साइन 90 जो है वो होता है 1, करेक्ट। अब बात करते हैं हम एल एच एस के बाद आर एच एस की। Now R H S में हमें दिया गया है sine A plus sine B, तो यहाँ पर ए की वैल्यू साइन 60 और बी की वैल्यू 30 यानी कि साइन 30, तो साइन 60 है रूट थ्री बाई टू और साइन 30 है वो हाफ। अब इन दोनों को एलसीएम ले लेते हैं, दैट इज 2, और ये 2 को 2 से डिवाइड करेंगे 1, 1 को मल्टीप्लाई किया गया रूट थ्री से तो रूट थ्री, और इसी तरह से प्लस 1, तो रूट थ्री प्लस वन। अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, जो एल एच एस है वो 1 आया और आर एच एस है जो root three plus one upon two आया, जो आपस में मिल नहीं रहे। तो वी कैन से कि एल एच एस जो है वो not equal to R H S, R H S के बराबर नहीं है। सो हम कह सकते हैं कि so this statement is false, right. So इसे पॉज करके इसे आप आराम से नोट कर सकते हैं। आइए इसका सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है, the value of sine theta increases as theta increases. यहां पर कुछ दिया नहीं गया है, आपको समझना है। यह कह रहा है कि साइन थीटा की जो वैल्यू है वो बढ़ेगी अगर हम थीटा की वैल्यू को, यानी एंगल थीटा की वैल्यू को बढ़ाते हैं। अर्थात अगर हम थीटा की वैल्यू 0 रखें तो क्या होगा साइन थीटा के वैल्यू, अगर हम 30 डिग्री रख दें तब क्या होगा, 45 रखें तो, इस प्रकार से हम थीटा की वैल्यू को बढ़ा रहे हैं, राइट। जो हमें बेसिक एंगल से उसकी उसी पर हम इस पर बनाएंगे। तो थीटा की एंगल हम को बढ़ा रहे हैं तो साइन थीटा की वैल्यू बढ़ेगी, ये हमें देखना है। तो लेट अस सी, हम पहले देखते हैं, वी नो कि साइन 0 जो होता है वो 0 होता है, साइन 30 हाफ होता है, साइन 45 and 1 upon one root होता है, साइन 60 जो है वो रूट थ्री बाई टू है और साइन 90 जो है वो 1 है। अब यहाँ पर गौर से हम देखें तो हमें क्या मिल रहा है देखने को कि थी-, थीटा यानी कि 0 डिग्री, जब थीटा की वैल्यू 0 है तब 0, और जैसे जैसे हम थीटा की वैल्यू को बढ़ा रहे हैं वैल्यू भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि पहले जीरो आया, फिर हाफ, फिर वन अपॉन रूट टू, फिर रूट थ्री बाई टू और अंत में वन। तो जीरो से करते हुए वन की ओर पहुंच रहा है, तो वैल्यू बढ़ रही है, राइट। अब दूसरी तरफ से हम इसको भी दे सकते हैं, अगर किसी बच्चों को नहीं पता लग रहा कि हाफ का मतलब क्या होता है, हाफ का मतलब पॉइंट फाइव जो जीरो से बड़ा होगा, वन अपॉन रूट टू की मतलब होता है पॉइंट सेवन जो पॉइंट फाइव से बड़ा है, और रूट थ्री अपॉन टू जो पॉइंट एट से बड़ा है। अगर कैलकुलेट करें कैलकुलेटर की तरह से तो ये पॉइंट सेवन से बड़ा है और वन जो है वो पॉइंट एट से भी बड़ा है। तो हम कह सकते हैं कि थीटा की वैल्यू जैसे जैसे आगे बढ़ रही है साइन थीटा की वैल्यू भी बढ़ रही है। So this statement is true, right. Pause करें, नोट करें। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन इसमें कहता है the value of cos theta increases as theta increases. Same sum, पहले जो सेकंड में था उसमें साइन था, इसमें COS है। तो क्या COS थीटा भी इंक्रीज होगी, COS थीटा की वैल्यू भी इंक्रीज होगी जब थीटा की वैल्यू इंक्रीज की जाए? तो उसी तरह से हम COS थीटा की वैल्यू को देखें, COS जीरो कितना होता है, वन होता है, cos thirty root three by two, cos forty five one upon root two, cos sixty half and cos ninety जो है वो जीरो होता है। यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, अगर हम वैल्यू को देखें तो पहले वन थी, फिर पॉइंट एट, फिर पॉइंट सेवन, फिर पॉइंट फाइव, फिर जीरो, घट रही है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर थीटा की वैल्यू को हम बढ़ा रहे हैं COS थीटा के कम रिस्पेक्ट में, तो COS थीटा की वैल्यू जो है वो घट रही है। Hence the value of theta is decreases as theta increases. जो COS जीरो है, COS थर्टीन की वैल्यू जो है वो घट रही है जैसे जैसे थीटा को हम इंक्रीज कर रहे हैं। सो, हम यहाँ कह सकते हैं कि this statement is false, right. Now question number four का फोर्थ पार्ट देखते हैं। फोर्थ पार्ट कहता है sine theta equal to cos theta for all values of theta. क्या साइन थीटा COS थीटा के बराबर है थीटा की सभी एंगल्स के लिए? थीटा की थीटा अगर जीरो है तो क्या दोनों बराबर होंगे साइन थीटा COS थीटा? अगर थीटा थर्टी है तो क्या साइन थर्टी COS थीटा के बराबर होगा? कहने का अर्थ यह हुआ कि थीटा की वैल्यू हम कोई भी लें, एंगल कोई भी लें, तो क्या साइन थीटा और COS थीटा के बराबर होगा? बेसिकली क्या होता है कि बच्चे सम को समझ ही नहीं पाते हमें करना क्या है। सिंपल है कि साइन थीटा COS थीटा बराबर है क्या थीटा की वैल्यू सभी के लिए? तो हम थीटा की कोई एक वैल्यू मान के चलते हैं, let us see theta equal thirty, then क्या होगा, साइन थर्टी हो जाएगा। साइन थर्टी होता है हाफ, जबकि COS थर्टी क्या होता है रूट थ्री बाई टू, ये तो है ही नहीं बराबर। हम सिंपली क्या कह सकते हैं कि भाई ज़रूरी नहीं है कि थीटा की सभी वैल्यू जो है वो के लिए ये साइन थीटा जो है COS थीटा बराबर होगा। हो सकता है किसी एक एंगल के लिए बराबर हो, लेकिन सभी के लिए ये बराबर नहीं होगा। सो हम कह सकते हैं कि sine theta not equal to cos theta. कब? Hence this statement is false.
राइट। सिर्फ हम यहाँ पर नोट कर सकते हैं ओनली 45 डिग्री जब है तो साइन 45 की वैल्यू वन अपॉन रूट टू होती है और COS 45 की भी वैल्यू वन अपॉन रूट टू होती है। तो हम कह सकते हैं कि sine theta equal to cos theta जो है वो इक्वल होंगे only and only sine 45 value के लिए, अदर वैल्यूज के लिए नहीं। सो इट इज फॉल्स। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 4 का फोर्थ सम भी क्लियर होता है। अब आइए फिफ्थ क्वेश्चन पे। Cot A is not defined for A equals to 0 degree. Cot A जो है उसकी वैल्यू 0 डिग्री के लिए, यानी जब ए की वैल्यू 0 है तब वो नॉट डिफाइंड होगी। हम देखते हैं नॉट डिफाइंड का मतलब क्या होता है कि कोई भी संख्या के नीचे अगर 0 है तो वो नॉट डिफाइंड कहलाएगा, यानी किसी भी संख्या को हम 0 से डिफाइन डिवाइड नहीं कर सकते हैं। तो हम ये कॉट ए की वैल्यू को निकाल के निकालने की कोशिश करते हैं। तो कॉट ए इक्वल्स टू हम जानते हैं एक formula cos A by sine A होता है। अगर यहाँ पर ए की वैल्यू 0 है तो कॉट ए, ए की वैल्यू यहाँ पर 0 दी गई है, गिवन है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं cot 0 degree equal to cos 0 by sine 0, right. अब यहाँ पर देखें cot 0 equal to one upon zero degree, क्योंकि COS 0 जो है वो 1 होता है और साइन 0 जो है वो 0 है, तो वन अपॉन जीरो हो गया। मैंने अभी कहा था कि कोई भी संख्या हो उसके नीचे अगर 0 है तो वो नॉट डिफाइंड के बराबर होगा, सो कॉट 0 जो है वो नॉट डिफाइंड होगा। तो ये लाइन ट्रू है, right. So statement is true. तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 4 8.2 का भी फिफ्थ क्वेश्चन जो है पार्ट वो भी क्लियर होता है। आपने पॉज करके ये सारे पार्ट 1 टू 5 देखने हैं और नोट करने हैं और प्रैक्टिस करने हैं। So thank you, thank you.